नमस्कार दोस्तों, दोस्तों CISF कॉंट स्टेबल नहीं भरती है, आपकी आचुके बंपर पदो पर भरती है, मेल हो या फिमेल हो आप इसके लिए फॉर्म अपलाई कर सकते हो, राजस्तान से हो, यूपी से हो, वियार से भी है, कोई से भी राजसे हो, आपके इंदर की भरत है, नहीं रहे गी, पेपर का लेवल क्या रहने वाला है, फॉर्म कमसे सटार्ट होने जा रहे है, कितने पदो पर यह भरती है, आईूसी में, इसमें क्या रखी गई है, सैलेरी कितनी मिलने वाली है, सब कुछ माह को इस वीडियो पे बताने वाला हो, तो आप ये फॉर्म जरूर अपलाई करना चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक जरूर कर देगा पहले दोस्तों मैं आपको बता दू बरती जो निकल का यह होगा है CISF Constable Trade Man की बरती है दोस्तों बंपर पदों पर बरती है तो आपको इसको फोरम जरूर अपलाई करना है अम मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ कितने पदों पर बरती आई है कौन-कौन से पद है मेल के कितने पद है और फिमेल के कितने पद है तो पदों की बात कर लोग टोटल मिलागर 710 पदों पर यह बरती निकल के आई है मेल की बात करूं, मेल के कितने पद है, मेल के जो पद है दोस्तो, 633 मेल के पद है, और मेल के पद है 69 या नि गुनाइतर, कितने पद है गुनाइतर, कौन-कौन से पद है दोस्तो, यहाँ पर आपके जो पद नजर आ रहे हैं, दोस्तो, कुक के है, नाई के है, सपाई करमी के है दोबी के हैं पेंट्र के हैं मालिक हैं टेलर के है इन में आप फॉर्म अपलाई करसकते हूं योगता की बात करो दोस्तो पोर Biden यहाँ आहाँ स्वी पास हो तो यह फॉर्म आप अपलाई करसकते हो और यहाँ पर आराम से है वो नोख़री कि जाएगी इसके लावा दोस्तों ओबीशी हो गया एसी एस्टी हो गया फिमेल हो गई इनको यहां पर एज के अंदर छूट भी मिलने वाली है जो भी आपको छूट मिलती है वो यहां पर भी मिलने वाली है तो फॉरम जरूर अपलाई करना आगे बता दू फॉरम डेट रहने वाली है तो बीस दिसंबर से पहले पहले फॉरम अपलाई कर देना आगे बता दू फॉरम फिस कितनी रहने वाली है जनरल और OBC मेल की जो फॉरम फिस रहेगी वो स्रीप और स्रीप 100 रोपे रहेगी CST के 0 रोपे रहेंगे तो बॉरम फिस में यापर बहुत कम है आगे बात कर लो दोस्तो फिजिकल क्योंगे आपको यापर फिजिकल भी पास करना पड़ेगा फिजिकल में क्या-क्या होने वाला है उस मुद्दे पे हम थोड़ीशी बात कर लेते हैं मेल की जो हाइट सेंटिमेटर चाहिए दोस्तों मेल को जो रेस करनी है राम से कर लोगा आज़र में आगे बता दोस्तों पेपर कैसे लगने वाला है क्या नेगटिव मार्किंग रहेगी कौन-कौन से स्टेजों से आपको गुजरन है तो पहले दोस्तों यहापका होगा वह वह ओगा फिजिकल ध्यान से सुन लेना यहां पर पहले आपको प्र जो वगा वह ओगा फिजिकल होगा फिजिकल के दिन आपके डौकॉमेंट ses heek हो जाएंगे और उसी दिन आपका ट्रेड्र टैस्ट हो जाएंगा अब बहुत यह गभरा कि Trite Test की होता है आप जिस से करते हो तो यहां पर आपको थोड़ी सी GIS इसे भोहते हैं याह इस होना था हो जाता है तो पहले आपका जो हो दोस्तों वंगा क्या क्या था eraser और पार कर लेते हो दोस्तों एक ही दिन ही हो जाएंगे तो पिर आपको ँगाएग्जाम अब क्या क्या आने वाला है उस मुद्धे पर बात करने वाला है अग्जाम के बाद में दो जो आपका होगा वोगा medical आप सबसे बड़ा मुद्धा है एक्जाम में क्या आने वाला है तो एक्जाम में आपको टोटल में आकर दोस्तों सो कुष्यन आएंगे सो नमबर के negative marking इसमें नहीं रहती सबसे बड़ा दोस्तों जो आपके लिए लाब है वो लाब यह है किसके अंदर negative marking नहीं रहती है दो गंटे का आपको समय मिलेगा और 100 कुष्यन आने वाले है नहीं रहती है अब कुष्यन किस प्रकार के आएंगे दोस्तों इसमें GKGS मतलब कि पेपर आपका नॉर्मल आने वाला है और negative marking है नहीं तो सौ में से 100 कुष्यन आपको टोटल करके आने वाले है तो आपको देख सकते दोस्तों पहले आपका क्या होने वाला है फिजीकल डॉकुमेंट वेरिफिक्शन ट्रेश्ट एक दिन में हो जाएगा उसके आपको जरूर अपलाई करना है दोस्तों वीडियो के वीडियो को लाइक कर देना दन्यवाद दोस्तों वीडियो देखनी के लिए